compass and ruler के हेल्प से 60 डिग्री कैसे ड्रॉ करेंगे, कैसे कंस्ट्रक्ट करेंगे। तो चलिए क्या करेंगे, सबसे पहले स्केल लेंगे और एक लाइन ड्रॉ करेंगे। जैसे यहाँ पे देखिए, हम क्या करें, स्केल ले लिया और एक लाइन ड्रॉ कर लिया, ठीक है। और हमें जहां पे भी 60 डिग्री एंगल फॉर्म करनी हो, बनानी हो, वहां पे पॉइंट मार्क करेंगे। That means होता मान लेते हैं हमको यहाँ पे 60 डिग्री एंगल बनाना है तो यहाँ पॉइंट मार्क कर लिए, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे, कंपास लेंगे, कंपास लेंगे और इस कंपास में एक रेडियस सेटअप करेंगे। रेडियस कहने का मतलब है कि इसके बीच में एक गैप सेट करेंगे, ठीक है। गैप हो गया, इतना गैप है। अब इसको सेंटर, इस पॉइंट को सेंटर लेके एक आर कट करेंगे या सेमी सर्कल कट करेंगे, ठीक है। तो देखिए, तो इसका सेंटर मतलब, मतलब यहाँ पे जो नीडल है इसको यहाँ पे पुट कर देंगे, रख देंगे और उसके बाद जो है इस लाइन जो हम ड्रॉ किए उससे टच करते हुए एक, एक आर्क कट करेंगे, ठीक है। देखिए एक आर्क कट कर रहा हूं और यहाँ पे कट कर दे, ठीक है। अब हमें कितना डिग्री चाहिए, 60 डिग्री। तो ये आर्क जो है जहां पे इस लाइन को कट किया है अब उसको सेंटर ले लीजिए, मतलब इस नीडल को यहाँ पे कट किया उस पॉइंट पे पुट कर दीजिए, हो, हो गया। उसके बाद अब जो आर्क हमने ड्रॉ किया है उस फिर, फिर अगेन उसको आर्क कट कीजिए। तो देखिए आर्क यहाँ पे कट हो गया। तो इसका मतलब जो है जब हम इस पॉइंट को और इस पॉइंट को एक लाइन से ज्वाइन करेंगे, यहाँ देख लीजिएगा, ठीक है। देखिए जब एक लाइन से ज्वाइन करेंगे, ठीक है, तो इसके बीच में एंगल जो फॉर्म होगा वह 60 डिग्री होगा, ठीक है। कंपास एंड रूलर के हेल्प से 30 डिग्री कैसे ड्रॉ करें, ठीक है। तो देखिए, तो सबसे पहले क्या करेंगे, स्केल लेंगे और स्केल लेने के बाद जो है एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ठीक है, एक लाइन ड्रॉ करेंगे, ओके। और हमें जहां पे भी 30 डिग्री ड्रॉ करना होगा वहां पे एक पॉइंट मार्क करेंगे। सपोज that हमको यहाँ पे 30 डिग्री एंगल ड्रॉ करनी है, तो यहाँ पे हमने पॉइंट मार्क कर दिया और उसके बाद कंपास लेंगे। तो कंपास लेने के बाद इसमें एक रेडियस सेटअप करेंगे। That means कहने का मतलब जो है, इस जो पेंसिल हमने लगाया है और ये नीडल है, इसके बीच में एक गैप होना चाहिए, कुछ डिस्टेंस का गैप होना चाहिए, ठीक है, इसी कहते हैं रेडियस। तो उसके बाद इस नीडल को यहाँ पे पुट करेंगे, तो इसको हम कहते हैं मैथ के लैंग्वेज में सेंटर मान के एक रेडियस ड्रॉ करना। तो क्या करेंगे, एक आर्क ड्रॉ करेंगे, ठीक है, आर्क ड्रॉ करेंगे।
तो उसके बाद देखिए, यहाँ देखिए 60 डिग्री हमें 60 डिग्री ड्रॉ करना है, समझिएगा 60 डिग्री, तो सॉरी 30 डिग्री ड्रॉ करना है ना, 30 डिग्री, 30 डिग्री को ड्रॉ करने के लिए सबसे पहले हमें 60 डिग्री ड्रॉ करनी पड़ती है, ठीक है। तो 60 डिग्री जैसे ही ड्रॉ करेंगे उसके बाद 60 डिग्री को बाइसेक्ट कर देंगे, मतलब उसका हाफ करेंगे। जब 60 डिग्री का हाफ करेंगे तो ऑटोमेटिकली हमारा 30 डिग्री एंगल फॉर्म्ड हो जाएगा। तो देखिए, तो सबसे पहले क्या करेंगे, 60 डिग्री ड्रॉ करेंगे। तो हमने आर्क कट कर दिया, उसके बाद जितना गैप इसमें है उतना ही गैप रखेंगे, कोई गैप इसमें चेंज नहीं करेंगे, मतलब रेडियस में कोई चेंज नहीं करेंगे। उसके बाद सेंटर लेके एक आर्क कट करेंगे। तो देखिए यह आर्क यहाँ पे कट हो गया। जब आप इस पॉइंट को और इस पॉइंट को ज्वाइन करेंगे एक लाइन से, तो वहां पे एंगल बनेगा 60 डिग्री। सपोज मान लेते हैं, यहाँ देखिए इसको डॉटेड लाइन से हम शो कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हमें ड्रॉ करनी है 30 डिग्री, ठीक है। तो देखिए, तो यहाँ पे क्या किया हमने कि इस पॉइंट को और इस पॉइंट को ज्वाइन कर दिया एक लाइन से। उसके बाद क्या करें, ये तो हमारा 60 डिग्री है, लेकिन हमें चाहिए कितना, 30 डिग्री। डैट मीन्स 60 का हाफ करेंगे। हाफ करने का मतलब होता है कि देखिए जो हमने ये आर्क ड्रॉ किया है, जहां पे यह आर्क, यह लाइन जो कट करा है, यहाँ पे यह लाइन कट करा है, यह आर्क यहाँ पे कट करा है। अब इसको क्या करेंगे, सेंटर लेके, इसको सेंटर लेके मतलब वही नीडल लेके, तो देखिए नीडल को यहाँ पुट करेंगे यहाँ पर और यहाँ पर सेंटर लेके, उसके बाद अपने कन्वीनियंस यहाँ इतना गैप कीजिए तो इस गैप को चेंज कीजिए तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद क्या कीजिएगा, उसके बाद क्या कीजिएगा, यहाँ पे नीडल रख के और यहाँ पे नीडल रख के अब सेम रेडियस का आर कट कीजिएगा। देखिए यहाँ मान लेते हैं आप सेंटर रख के आर कट कर दिया, अब इसमें कोई चेंज नहीं करेंगे इसमें, फिर इसको सेंटर लेके एक आर्क कट करेंगे। तो देखिए ये दोनों आर्क यहाँ पे कट हो गया। जब इस पॉइंट को, इंटरसेक्टिंग पॉइंट को और इस पॉइंट को ज्वाइन करेंगे तो इसके बीच एंगल जो है 30 डिग्री फॉर्म्ड हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए, ठीक है, देखिए इसके अंदर कितना एंगल हो गया, 30 डिग्री हो गया, ठीक है।